ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको सोमवार के उपाय बताने वाला हूँ। इस बार सोमवार को बहुत ही अच्छे योग बन रहे हैं। सोमवार के दिन भगवान शिव की तथा माता पार्वती की पूजा की जाती है। सोमवार के दिन जो व्यक्ति भगवान शिव की आराधना करते हैं, उनके सभी कार्य सिद्ध हो जाते हैं। पुत्र प्राप्ति के लिए, संतान सुख के लिए, शीघ्र विवाह के लिए, घर में सुख और समृद्धि के लिए, हर प्रकार के कार्यों को सफल करने के लिए सोमवार का व्रत अवश्य करना चाहिए। सोमवार के दिन भगवान से प्रसन्न होकर के सभी की मनोकामना पूरी करते हैं। जीवन में आ रहे सारे कष्ट और परेशानियाँ दूर हो जाते हैं। जो व्यक्ति सोमवार के दिन सोमवार के दिन भगवान शिव का अभिषेक करने से हर प्रकार की मनोकामना पूरी होती है। सोमवार के दिन शिवलिंग पर जो व्यक्ति गेहूँ के दाने, चावल के दाने तथा तिल के दाने चढ़ा करके भगवान शिव को बेलपत्र समर्पित करते हैं, आग के पुष्प समर्पित करते हैं, उनकी मनोकामना पूरी हो जाती है। सबसे पहले सोमवार के दिन भगवान शिव का अभिषेक करें। अभिषेक करने के बाद में भगवान को भस्मी लगाएँ और बेलपत्र लेकर के उस पर सफ़ेद चंदन की बिंदी लगा के भगवान शिव को समर्पित करें। भगवान को खीर का प्रसाद समर्पित करें या चूरमे का प्रसाद चढ़ाएँ। भगवान के सामने दीपक जलाएँ। भगवान के सामने हाथ जोड़ के प्रार्थना करें। ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। इस दिन पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला के परिक्रमा करें। इससे मनोकामना पूरी हो जाती है। जो व्यक्ति इस दिन भगवान गणेश जी को दुर्वादल तथा नंदी जी को दुर्वादल चढ़ाते हैं और अपनी इच्छा नंदी जी के कान में बोलते हैं, उनकी प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाती है। इस दिन गौ माता का पूजन भी करना चाहिए। सोमवार का व्रत दो प्रकार का होता है, एक सादा सोमवार, एक सोलह सोमवार। सोमवार का व्रत दिन के तीसरे पैर तक चलता है। प्रदोष काल में भगवान शिव की पूजा की जाती है। जो व्यक्ति सच्चे मन से महाकाल भोलेनाथ की आराधना करते हैं, उनके सभी मनोरथ पूरे हो जाते हैं। इस दिन भगवान की मूर्ति के सामने केले का फल चढ़ा के ज़रूर प्रसाद के रूप में खाना चाहिए तथा भगवान के सामने दीपक जला के प्रार्थना करनी चाहिए। इस दिन मेष राशि, वृषभ राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, तुला राशि, वृश्चिक राशि, धनु राशि, मकर राशि, कुंभ राशि, ये राशियाँ इस दिन बेहद ही ज़्यादा भाग्यशाली हैं। इन राशियों का योग बहुत ही अच्छा है। तो सोमवार के दिन आप पूजा ज़रूर करें। आपकी प्रत्येक मनोकामना अवश्य महाकाल भोलेनाथ प्रसन्न होकर के पूरी करेंगे। सोमवार के दिन जो व्यक्ति व्रत रखते हैं, उनकी मनोकामना बहुत जल्दी पूरी होती है। अगर व्रत भी ना रख सकें तो सादा पूजा करें, लेकिन सोमवार के दिन पूजा आपको ज़रूर करनी है। फिर देखना कितनी जल्दी आपको लाभ मिलेगा, आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव।